वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ मैं।
लगातार जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जय हिंद friends, welcome to success ek jid। और आज हम बात करेंगे आयुष्मान खुराना की जो फिल्म है gulabo sitabo, उसमें आयुष्मान खुराना के गर्लफ्रेंड बनी है poornima sharma, जिन्होंने फौजिया का रोल अदा किया है। तो BAREILLY Ki Ek Aam Ladki को इस फिल्म में काम करने का मौका कैसे मिला, कैसे वो आयुष्मान खुराना की हीरोइन बनी इस फिल्म में, आइए जानते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। gulabo sitabo से अपना डेब्यू कर रही हैं poornima sharma। इस फिल्म में वो फौजिया बनी है जो कि आयुष्मान खुराना की चतुर गर्लफ्रेंड हैं। उत्तर प्रदेश की इस लड़की का जो है फिल्मी दुनिया से कोई भी कनेक्शन नहीं था। अपने कॉलेज में पढ़ते पढ़ते ही उन्हें ये फिल्म कैसी मिल गई, ये मानी कि अपने आप में एक फिल्मी दास्तान है। उत्तर प्रदेश के शहर बरेली से जुड़े कस्बे मढ़ीनाथ के रहने वाली पूर्णिमा का फिल्मी दुनिया से कोई भी नाता नहीं है। वो एक मध्यम वर्गीय परिवार की लड़की हैं, लेकिन अभिनेत्री बनने के सपने देखती थी। इसलिए पूर्णिमा ने रंगमंच का सहारा लिया और वो खंडेलवाल कॉलेज से बीएड करते समय रंगमंच से जुड़ी। यहाँ पर नाटकों में काम करते करते उन्होंने 2018 में लखनऊ के भारतेंदु नाटक अकादमी में एडमिशन जो है वो मिल गया। यहीं पर उन्हें gulabo sitabo के ऑडिशन में जाने का भी मौका मिला। करीब 100 लड़कियों के ऑडिशन के बीच कास्टिंग डायरेक्टर, जिनका नाम है मोहम्मद सैफ, उन्होंने poornima sharma को चुन लिया। इसके बाद जो फिल्म के मुख्य कास्टिंग डायरेक्टर थे जोगी मलंग, उनको भी ऑडिशन अच्छा लगा और उसके बाद जो फिल्म के बाकी टीम थी उन्होंने भी ऑडिशन को अप्रूव किया और इस तरह पूर्णिमा gulabo sitabo के फिल्म में फौजिया के रोल के लिए सिलेक्ट हो गई। अभी poornima sharma जो है वो अपना कोर्स कर रही थी और उन्हें ये फिल्म मिल गई। फिल्म की शूटिंग जैसे कि लखनऊ में हुई है तो इसलिए पढ़ाई के साथ साथ पूर्णिमा के जो है शूटिंग भी कंप्लीट हो गई। और अब जब ये फिल्म रिलीज़ हुई है तो उनका भारतेंदु अकादमी से कोर्स भी ख़त्म हो गया।
फिल्म में पूर्णिमा के ज़्यादा सीन तो नहीं हैं, लेकिन आयुष्मान के साथ जितने भी सीन में वो दिखी हैं वो काफ़ी मज़ेदार हैं। लखनऊ की एक तेज़ तरार मुस्लिम लड़की का किरदार पूर्णिमा ने बहुत ही बखूबी से निभाया है। चूँकि वो लखनऊ में पढ़ी हैं, इसलिए लहजा भी उन्होंने जो है वो बखूबी पकड़ा है और रंगमंच से जुड़ी होने की वजह से अभिनय में भी जो है काफ़ी सहजता है। पूर्णिमा के होम टाउन बरेली और लखनऊ में उन्हें फिल्म के रिलीज होने के बाद काफ़ी सराहना मिल रही है, खासकर भारतेंदु अकादमी से, जहां से ढेर सारे कलाकार जैसे कि नवाजुद्दीन और राजपाल यादव जैसे कलाकारों ने भी अभिनय की पढ़ाई की है। तो आप लोग देख सकते हैं कि काफ़ी इंटरेस्टिंग सफ़र है poornima sharma का कि आखिर कैसे एक आम लड़की से वो ayushmann khurrana की हीरोइन बन गई हैं। तो उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और भी नई अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं।